गुड इवनिंग आप सभी दोस्तों का एक बार फिर स्वागत है इंस्पिरेशनल गुरूजी यूट्यूब चैनल पर यहां दोस्तों बड़ी थबर हर्याना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन की वेबसाइट से यहां अभी-अभी अभी एक बार फिर ने कुछ वेकंशिस के लिए नोटिफिकेशन डाले हैं तो क्या है वो नोटिफिकेशन जानने के लिए बने रहें इस वीडियो के आद तक और चैनल को सब्सक्राइब करना बेल आइकन प्रेस करना और वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूले तो जल सब्सक्राइब के लिए नोटिफिकेशन डाले हैं इसी को लेकर ये डिटेल नोटिफिकेशन इस तरह से है कि सब्सक्राइब के लिए इन्होंने कंडिट्स जो कूल किया है और अब स्क्राइब कर रहेगा चाहुदा मई को जो की अभी दो तिन दिन बाद ही है तो अपने सभी ऑरिजिनल डोक्युमेंट और सेल्फ अटेश्टिड डोक्युमेंट्स की कोपी साथ में लेकर जाएं और इसके बाद में आपको कोई opportunity नहीं भी जाएगी अब यहीं दूसरा notification जो की auction recorder का है उसकी बात कर ले तो उसमें टोटल जो पोस्ट थी 98 थी और उन 98 पोस्ट के लिए यह काफी बोड़ी सक्था में तेरा तारीक को इनका document of scrutiny रखा गया है और अगर यह total candidates की बात कर लें दोस्तों तो मैं आपको बता हूँ यह 200 प्लस total candidates को को खोल गी है 200 plus कुछ candidates हैं जिनको HSC की तरफ से scrutiny of documents के लिए को लाई है जो की auction recorder की वेकेंसी थी अब बात कर लेते हैं मंडी supervisor complete collector की जो पोस्ट थी उसके लिए total कितनी candidates को को खोल गिया है SBC की पोस्ट को साथ मिलाकर 46 पोस्ट थी और 46 पोस्ट के लिए इनका 14 माई को ही रखा गया है scrutiny of documents तो यह total number of students 125 की आसपास ही total candidates है तो 125 document of scrutiny के लिए candidates को पोल गिया है तो अगर हम फिर से अगर मैं आपको एक बार फिर से दोहरा देना जाता हूं कि जो मंडी सुप्रिवाइजर है हर्यानागी रिकल्टर स्टेर बोर्ड में उनके लिए तउदा मही को और auction recorder के लिए 13 मही को और post of account के लिए तउदा मही को scrutiny of documents के लिए schedule लखा गया है तो आप अपने original documents के साथ और साथ में self-attested copy of original documents का जो आप set बनाएंगे उसका लेकर कमिशन की office में इन निर्धारी तिक्चें बर पहुंचें तो आपके भविशे की शुब कामनाओं के साथ अभी इजाज़त चाहेंगे फिर किसे ची ख़बर के साथ मिलेंगे तब भी इजाज़त लगश्का